YouTube channel Education with Beeru Dwivedi पर। डियर एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। जो अपडेट ये आई है कि CTET के संबंध में है, जिनका भी इस बार CTET जो है दो चार छः नंबरों से रह गया है, CTET उनका नहीं निकल पाया है। ऑनलाइन एग्जाम के पैटर्न की वजह से कुछ बच्चों का, कुछ छात्रों का जो CTET है वो नहीं निकल पाया। तो मैं आपको बता दूं, उन सभी छात्रों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है। आप तनिक भी परेशान ना हो, जो भी फेल हैं वो तनिक भी परेशान ना हो, उनके लिए बहुत बड़ी राहत की खबर आ गई है। और वो राहत की खबर मैं आपको दिखाता हूँ। आप जो है सीबीएसई के द्वारा जो है जैसे ही आप न्यूज़ चेक करेंगे तो उन्होंने बताया है कि जो सीबीएसई की परीक्षाएं हैं उसका जो जुलाई वाला आवेदन है वो हम इसी अप्रैल से शुरू कर देंगे। तो अप्रैल से जैसे ही इनका आवेदन का प्रोसेस होगा तो अप्रैल के बाद ये जुलाई में तुरंत जो है एग्जाम कंडक्ट करा लेगी। तो जिनका इस बार नहीं निकल पाया वो अच्छे से प्रिपरेशन करें और जुलाई में जो है वो रिजल्ट उनका जो आएगा, एग्ज़ाम जो होगा वो बहुत ही अच्छे तरीके से होगा। और मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि क्यों जुलाई वाला एग्ज़ाम ज़्यादा बेटर होने के चांसेज हैं। देखिए, जो इस बार का CTET था वो कहीं ना कहीं ऑनलाइन मोड पे हुआ था, तो छात्रों के बार बार कमेंट आ रहे हैं कि क्या जो CTET का एग्ज़ाम पैटर्न है उसको पुनः जो है पुराने ढर्रे पर लाया जा सकता है, ऑफलाइन किया जा सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि कोरोना के मद्देनज़र चलते हुए जब कोविड का संक्रमण पूरे देश में बहुत तेज़ी से था, तो इसीलिए जो ये CTET की परीक्षा थी वो ऑनलाइन मोड में कंडक्ट करवानी पड़ी थी। लेकिन फिर आपने इसमें देखा था कि इसके रिजल्ट में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आई, बहुत ज़्यादा टाइम लगा और कहीं ना कहीं जो नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस था उसमें भी कुछ फॉल्टें पाई गई, कई प्रश्न विवादित थे। तो बच्चे इससे जो है ऑनलाइन सिस्टम से बच्चे जो है वो संतुष्ट नज़र आए नहीं। तो हो सकता है कि सीबीएसई इस बार अपने एग्जाम पैटर्न में भी परिवर्तन करे और जो है विगत वर्षों की भांति वो सीबीएसई जो है CTET का जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन यानी कि ओएमआर सीट में करा सकती है डियर। तो जिनका भी नहीं निकला तनिक भी हताश ना हो, उनके फॉर्म जो है अगले सप्ताह से अप्रैल का जैसे पहले ही वीक लगेगा उस पर ही नोटिफिकेशंस आ जाएगा जुलाई का CTET का, उसमें आप फॉर्म फिल कर दीजिएगा और जुलाई में आपका CTET अच्छे से निकल जाएगा। ये अपडेट वीडियो था, कैसे लगा कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। मिलेंगे जल्द ही आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thanks for watching my video.